नितेश राणे के खिलाफ बाज़ाब्ता तौर पर बयानबाजी करने वाले हाजी अरफात को बाज़ाब्ता तौर पर इंतखाबी मंशूर कमेटी यानी इलेक्शन मैनिफेस्टो कमेटी में जगह दी गई है। बता दें आपको कि हाजी अरफात शेख जो है पार्टी से नाराज़ चल रहे थे और उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर यह वाज़ेह किया था कि वो बीजेपी से इस्तीफ़ा देंगे, लेकिन अब जो है सुधीर मुनगंटीवार की सरबराही में जो कमेटी बनाई गई इलेक्शन कमेटी, उनमें उसमें जो है हाजी अरफात को जगह दी गई है। बता दें आपको कि हाजी अरफात शेख ने नितेश राणे की मुसलसल बदज़बानी और गुस्ताख रसूल रामगिरी की हिमायत करने के मामले में न सिर्फ ये कि नितेश राणे के ख़िलाफ़ बयानबाजी की थी, बल्कि उन्हें चैलेंज किया था कि वो किस मस्जिद में आएंगे और कब आएंगे। वो आए मस्जिद में, वो उन्हें चैलेंज करते हैं। इसके बाद जो है बाज़ाब्ता तौर पर सियासी तौर पर पारा चढ़ गया था और बीजेपी से हाजी अरफात की अलहदगी तय हो तय मानी जा रही थी। लेकिन अब जो है बीजेपी ने जो इंतखाबी मंशूर कमेटी तैयार की है उसमें हाजी अरफात शेख को जगह दी है। इसके दो मायने हो सकते हैं, क्योंकि लोकसभा में बीजेपी की ख़राब कारकर्दगी रही है, जिसके बाद जो है विधानसभा इलेक्शन में मुसलमानों को लुभाने के लिए हाजी अरफात को इस कमेटी में जगह दी गई है। हाजी अरफात को एज अ मुस्लिम चेहरा बीजेपी ने अपनी इंतखाबी मंशूर कमेटी में शामिल किया है। इसमें हाजी अरफात जो है मुसलमानों से मुताल्लिक मसाइल और मौज़ूआत पर जो है बाज़ाब्ता तौर पर राय भी दे सकते हैं। जिस तरीके से यह पूरा मामला था उसके बाद जो है अब ये महसूस होने लगा है कि हाजी अरफात जो है अब पार्टी से अलहदगी अख्तियार नहीं करेंगे, क्योंकि पार्टी ने उन्हें एक बड़ी जिम्मेदारी दी है। जिस तरीके से सुधीर मुनगंटीवार, पराग अलवानी ले से लेकर दूसरे बड़े लीडरान भी इस कमेटी में शामिल है और एमएलए अतुल भातखालकर को भी इस कमेटी में शामिल किया गया है। ये अतुल भातखालकर वही अतुल भातखालकर है जो मुसलसल जो है मुसलमानों के खिलाफ जहर अफशानी करते रहते हैं। लेकिन अब जो है इलेक्शन करीब आया है तो बीजेपी को भी मुसलमानों की ज़रूरत है, क्योंकि मुसलमानों के वोट जो है फैसला कुन साबित होते हैं और ऐसी सूरत में महाविकास आघाड़ी से लेकर बीजेपी और तमाम हिंदुत्व पार्टी भी जो है अब मुसलमानों के वोट हासिल करने के लिए मुस्लिम चेहरे को अपनी पार्टी में शामिल कर रही है और मुस्लिम चेहरे को जो है इख्तियारात दिए जा रहे हैं। ये इख्तियारात इलेक्शन तक ही महदूद रहेंगे या आगे भी महदूद किए जा सकते हैं इसे, या आगे भी इसे बढ़ाए जा सकते हैं, ये जो देखना होगा। लेकिन जिस तरीके से हाजी अरफात को ये नई जिम्मेदारी दी है, ये एक अहम जिम्मेदारी है। इसके साथ ही बाबा सिद्दीकी मर्डर केस के बाद हाजी अरफात की सिक्योरिटी में भी इजाफा किया गया है। हाजी अरफात को एक्स सिक्योरिटी दी गई है, क्योंकि बता दें आपको कि हाजी अरफात को मुसलसल धमकियाँ मिल रही थी और ऐसी सूरत में अब बीजेपी ने एक नई जिम्मेदारी दी है उन्हें और इसके साथ ही पुलिस ने भी हाजी अरफात की सिक्योरिटी को बढ़ा दिया है। बता दिया आपको कि हाजी अरफात ने यह दावा किया था कि बीजेपी मुसलसल मुसलमानों के खिलाफ जो है जहर अफसानी कर रही है और नितेश राणे जो है मुसलमानों के खिलाफ नफरत अंगेज़ बयान दे रहे हैं, इसलिए वो पार्टी से अलहदगी अख्तियार कर सकते हैं। अलविदा कहने के भी फिराक में थे वो और मुसलसल जो है उन्होंने बयानबाजी भी की थी नितेश राणे के खिलाफ। लेकिन अब बीजेपी ने उन्हें एक अहम अहदा दिया है, तो इससे ऐसा महसूस होता है कि हाजी अरफात जो है बीजेपी में ही बरकरार रहेंगे। Jahan ka Insaaf की खास रिपोर्ट।